नमस्कार, मैं पवन कुशवाहा आप तमाम दर्शकों का स्वागत करता हूं हमारे खास कार्यक्रम स्मरण में। आज हम बात करते हैं भारत के संविधान निर्माता, भारत रत्न और महान विधिवेता, अर्थशास्त्री, समाज सुधारक भीमराव अंबेडकर जी की, जो बाबा साहेब अंबेडकर के नाम से दुनिया भर में लोकप्रिय हुए, जिनका जन्म 14 अप्रैल 1891 में ब्रिटिश भारत के मध्य प्रांत, जो आज के मध्यप्रदेश के मऊ नगर में हुआ।
पिता श्री रामजी सकपाल और माता भीमाबाई हुई। पिता का उपनाम सकपाल तो बाबा साहेब को अपना उपनाम अपने ब्राह्मण शिक्षक कृष्णा महादेव से अंबेडकर मिला। पढ़ने में होनहार छात्र के रूप में बाबा साहेब ने देश विदेश तक पढ़ाई की। बाबा साहेब का विवाह लगभग 15 वर्ष की आयु में रमाबाई से हुआ। तब भारत में बाल विवाह का प्रचलन हुआ करता था। बाबा साहेब ने अपने बौद्धिक चातुर्य से भारत का संविधान निर्माण किया और लगभग 60 देशों के संविधान का अध्ययन भी किया गया था।
बाबा साहेब के द्वारा तैयार किए गए संविधान के पाठ में नागरिकों की स्वतंत्रता, महिलाओं के लिए आर्थिक सामाजिक अधिकारों के लिए तर्क दिए गए। अपने कार्य को पूर्ण करने के बाद बोलते हुए अंबेडकर ने कहा, मैं महसूस करता हूं कि संविधान साध्य काम करने लायक है। यह लचीला है, पर साथ ही यह इतना मजबूत भी है कि देश को शांति और युद्ध दोनों के समय जोड़ कर रख सके। वास्तव में कह सकता हूं कि अगर कभी कुछ गलत हुआ तो इसका कारण यह नहीं होगा कि हमारा संविधान खराब है, बल्कि इसका उपयोग करने वाला मनुष्य अधम था।
बाबा साहेब ने अपने जीवन काल में बड़े हिस्से में ऊंच नीच, भेदभाव और छुआछूत को मिटाने के लिए काम किया। समानता के पक्षधर थे। अपने जीवन काल के अंतिम समय के कुछ समय पहले बौद्ध धर्म अपना लिया और अनंत 6 दिसंबर 1956 को भारत के प्रथम कानून मंत्री, विधिवेता, अर्थशास्त्री, राजनीतिक और सामाजिक भेदभाव के विरुद्ध आंदोलन करने वाले, महिलाओं के अधिकारों के मसीहा, महान समाज सुधारक, प्रबुद्ध विचारक और सामाजिक क्रांति के अग्रदूत डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हमें इस दुनिया से छोड़कर चले गए।
मगर उनके कार्यों का दुनिया अनंत समय तक अनुसरण करती रहेगी। तो यह था हमारा खास कार्यक्रम स्मरण। और मिलते हैं ऐसे ही किसी महान हस्ती से। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।